स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे floating solar technology के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए Problem क्या है। Problem यह है कि लैंड जो है यानी ज़मीन है वो एक लिमिटेड रिसोर्स है। आ, मतलब ये बात ज़रूर सही है कि आप रेगिस्तान में खूब solar panel लगा सकते, कोई रहता नहीं है, लेकिन समस्या ये रहता है रेगिस्तान कोई फ्लैट जगह तो होता नहीं है, सैंड ड्यून्स होते हैं, तो वो जगह पे मतलब पहले तो पहुंचना मुश्किल होता है, दूसरा मतलब उसका इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, वो सब दिक्कत होता है। तो इसीलिए लैंड एक लिमिटेड रिसोर्स है और जो ज़मीन आप आसानी से पहुँच सकते हैं, आसानी से इस पर सोलर बना सकते हैं, जनरली उस ज़मीन पर एग्रीकल्चर चलता रहता है। तो इसीलिए ये एक समस्या बन जाती है कि कहाँ से ज़मीन लाएँ। फिर फोटोवोल्टिक पैनल्स के बारे में अगर बात करें जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उसका एक लिमिट होता है कि उसका टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, उसकी इफिशियंसी घटते चली जाएगी। तो और ज़मीन जो है धिप जाता है दिन भर में, तो और वो गर्मी से मतलब solar panel की टोटल इफिशियंसी घट जाती है। और हम लोग को समझिए ऐसा जगह पे है कि जहाँ पानी की इंपॉर्टेंस तो सबको पता ही है, तो पानी बचाना चाहते हैं। और हम लोग का सोलर का रिक्वायरमेंट जो है वो बहुत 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 बढ़ने वाला है। मतलब इंडिया जिस स्पीड से सोलर पे solar farm के ऊपर solar farm बना रहा है, वो काफ़ी बड़ा बड़ा नंबर आपको सुनने को लगता होगा कि 600 मेगावाट का फार्म बन रहा है, 2000 मेगावाट का फार्म बन रहा है, ऐसे कई सारे और फार्म बन रहे हैं, लेकिन वो भी अभी बहुत कम है, हमने और ज़्यादा चाहिए। तो हिसाब ये रह रहा है कि हम लोग को बहुत चाहिए, तो उतना ज़मीन का एक्विजिशन करना मुश्किल होने वाला है। तो Logic क्या है कि पानी के ऊपर लगा देने का, आप ये समझिए कि हम लोग के पास बहुत सारा इनलैंड बॉडी ऑफ वाटर है। इनलैंड का मतलब है समुद्र से अंदर। आ, तो हिसाब ये रहता है कि इनलैंड बॉडी ऑफ वाटर जैसे आपका नदी हो गया, बड़े बड़े नदी हो गए, फिर आपका रिजर्वायर हो गया जो कि हम लोग पास खूब सारे हैं, बहुत सारा टाउन के लिए अलग से रिजर्वायर बनाया जाता है, इंडस्ट्रियल पावर प्लांट्स के लिए बड़े बड़े रिजर्वायर बनाए जाते हैं। तो बहुत जगह पर हमारे पास इनलैंड वाटर बॉडी है, यानी कि जो कि स्थिर रहता है। और आ, ये समझिए कि ये सब बहुत जगह पर जैसे डैम से एक इंडिपेंडेंट रिजर्वायर बनाया जाता है ताकि सप्लाई पानी के लिए वहाँ पे जुगाड़ किया जाता है। तो दिक्कत ये होता है कि वो इवेपोरेट बहुत करता है, और कई सारे टनल कनाल्स ये सब में भी दिक्कत होता है कि कनाल से सीधे पानी इधर से उधर क्यों नहीं कर देते, पानी इवेपोरेट हो जाता है। चाइना एक बार ट्राई किया था कि जहाँ पर उनका खूब सारा नदी है वहाँ से सूखे एरिया में लाने का, कनाल में ही पानी सूख गया, पहुँचा ही नहीं पानी। तो हिसाब ये समझिए इवेपोरेशन एक बहुत सीरियस चीज़ है। जब भी कोई बहुत बड़ा वाटर बॉडी बनाया जाता है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा लॉस इवेपोरेशन से होता है, तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। और फिर हमें चाहिए कि फोटोवोल्टिक पैनल जो है उसको कम टेम्परेचर बहुत पसंद आता है। तो अगर आप कोई वाटर बॉडी है, चाहे कोई वाटर रिजर्वायर है, उसके ऊपर अगर आप solar farm लगा देते हो, वो एक तो आपका कवरिंग जैसा बिहेव कर रहा है, तो वो जितना एरिया कवर है उतना एरिया का सोलर इंपल्स तो घट जाएगा। तो इससे ये होता है कि इवेपोरेशन लॉस जो है वो कम होता है, और उसे पता चलता है कि इतना इवेपोरेशन बचा लेता है कि सीधा सीधा फर्क पड़ जाता है। जैसे मान लीजिए कनाल में आपने आ, मतलब दो मीटर तक का कनाल कनाल का हाइट मानिए, दो मीटर तक का पानी भेजे थे, बिना कवरिंग के अगर वो चल रहा था तो वो समझिए एक मीटर पहुँचता है, आ, मतलब सौ किलोमीटर बाद। अगर आप कवरिंग कर देते हैं तो वन पॉइंट एट पहुंचता है। तो यानी समझ लें वाटर इवेपोरेशन लॉस कम हो जाता है। इसीलिए पानी वाले बॉडी के ऊपर, क्योंकि पानी इंपॉर्टेंट है, उसको इवेपोरेशन से बचाना ज़रूरी है। और इनलैंड वाटर फ्रेश वाटर होता है जनरली, इसीलिए उसे और बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है। समुद्र का पानी नहीं है जो इवेपोरेट हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी कारण से पानी भी बचेगा। और फोटोवोल्टिक पैनल चूँकि ये धीपता नहीं है, पानी जो है धीपता नहीं है, ये सब का पैनल का टेम्परेचर जो है वो कम रहता है। तो कम टेम्परेचर रहने के कारण से ये बिजली ज़्यादा बनाते हैं, लंबा चलते हैं। तो इस कारण से सब लोग हम लोग को दो चीज़ मिलता है, पहला पानी बचता है और पाँच से तीस परसेंट तक ज़्यादा हम लोग को बिजली मिल जाता है। तो जनरली पाँच से तीस परसेंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि मान लीजिए अगर आप जिस जगह पे वो जगह ही ठंडा है तो पानी के ऊपर रखने से आपको वो टेम्परेचर वाला उतना फ़ायदा नहीं मिला। लेकिन आप मान लीजिए कई जगह पे जहाँ ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म है वहाँ पे अगर पानी के ऊपर रखते हैं तो बहुत बड़ा फ़र्क आ जाता है। तो वही है। और इसी तरह आप देख सकते हैं सारे solar panel में आपको एक ग्राफ दिया जाएगा कि जीरो डिग्री सेल्सियस में कितना वोल्टेज देता है, पच्चीस जो कि स्टैंडर्ड होता है पच्चीस में कितना वोल्टेज देता है, पचास में वोल्टेज घटते जाते हैं जो इंडिया के सारे सोलर सेल्स के साथ होता है, सेवेंटी फाइव अगर किसी कारण से बहुत ज़्यादा धिप गया तो बहुत कम वोल्टेज आने लगता है। तो इसीलिए ये एक ऐसा चीज़ है जिसमें दोनों फायदा मिला, पहला पानी को कम इवेपोरेट कर रहे हो, वाटर लॉस घटा रहे हो, दूसरा आपका पैनल लंबा चलेगा और ज़्यादा पावर भी देगा पर दिन, क्योंकि वो ठंडा रह रहा है। तो इसी कारण से हम लोग पानी के ऊपर रखना चाहते हैं। और हमारे पास बहुत जगह है, ऐसा नहीं है कि आप खोजो पानी का जगह नहीं, बहुत जगह है, टेंशन लेना ही नहीं। मतलब एक एक डैम के पीछे वाला अगर आप एरिया देखेंगे तो पच्चीस छब्बीस स्क्वायर किलोमीटर में जगह खाया रहता है। तो जगह का कोई कमी नहीं है, भले ज़मीन में आपको जगह कमी हो जाए लेकिन रिजर्वायर की जगह पर कोई टेंशन नहीं होना। अभी बात करते हैं तो इसे बनाया कैसे जाता है। तो इसको बनाने के लिए जनरली पॉन्टून्स का इस्तेमाल किया जाता है, यानी प्लास्टिक के ब्लॉक्स आजकल इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे इंजेक्शन मोल्डिंग से आपका चेयर बनता है वैसे ही प्लास्टिक के पॉन्टून्स बनाए जाते हैं। ये सब में जनरली हवा रहता है और ये सब मॉड्यूल ऐसा बनाया जाता है कि इसको पंचर करना बहुत मुश्किल हो। और एक मॉड्यूल पर कभी बहुत बड़ा मॉड्यूल नहीं बनाया, एक मॉड्यूल है उसमें दो, दो तीन तो और मॉड्यूल जोड़ा जाए, ताकि ये होता है कि अगर किसी कारण से पंचर हो गया कोई मॉड्यूल तो वो सारा चीज़ ले, ले डूबेगा नहीं। तो खूब सारे मॉड्यूल जोड़ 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 के बनाया जाता है। जितना बड़ा आपको बनाना है वो आप पे है। आप चाहे तो मतलब जैसे इंडस्ट्रियल पावर प्लांट्स ये जो होते हैं वो सब में बहुत बड़ा वाटर रिजर्वर रहता है। जैसे आपका कोल पावर प्लांट है उसके लिए भी वाटर रिजर्वर रहेगा। तो वो सब के जगह पे अगर आप कवर करना चाहते हैं और आपको बिजली का उतना ज़रूरत नहीं, लेकिन आप चाहोगे थोड़ा सा रहे तो आप स्पेसिंग बढ़ा दोगे। स्पेसिंग बढ़ाने से फ़ायदा होता है कि आपको उसका मेंटेनेंस करना, सफाई करना ज़्यादा आसान हो जाता है। लेकिन आपको जहाँ बिजली बम बम चाहिए वहाँ पर आप मेंटेनेंस का थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करोगे और ऐसा कर दोगे पैनल जितना क्लोजली पैक कर सकते हैं कर देंगे। तो ये समझिए कि पॉन्टून्स लिया जाता है जिसे जनरली फूड सेफ प्लास्टिक से बनाया जाता है, यानी कि वो पानी में लीच अगर करे भी तो नुकसान ना करे। और फिर ये सारे को जनरली बड़े बड़े मतलब कार्टून खिलौने जैसे नट बोल्ट होते हैं, मजबूत प्लास्टिक का रहता है लेकिन काफ़ी बड़ा जैसा लगे बच्चों को खिलौना वाला साइज़ का रहता है, वो पॉन्टून टू पॉन्टून जोड़ा जाता है। और इसके बाद इसके ऊपर आप पॉन्टून के ऊपर आप फोटोवोल्टिक पैनल लगा देते हो। और उसके बाद ये समझिए जितना केबल है वो आप हमेशा कोशिश करोगे कि पॉन्टून्स के ऊपर रहे, गलती से भी पानी में ना डूबे। वाटरप्रूफ होने के बाद भी आप कभी भी केबल के साथ रिस्क नहीं लेना चाहेंगे कि वो पानी के नीचे जाए। तो ये किया जाता है। और ये सबको एंकरिंग करनी ज़रूरी होती है। पानी में इससे आप कभी फ्लोटिंग नहीं रखना चाहेंगे। फोटोवोल्टिक पैनल काफ़ी मजबूत होता है, बात सही, काफ़ी चीज़ अब यूज़ कर सकता है, सही है, लेकिन जब तक उसका एंकरिंग सही है तभी तक उतना उतना पावर रहता है। एंकरिंग खराब हुआ यानी अगर वो ज़मीन से ही लोचने लगा तो वो उतना स्ट्रांग नहीं रहता है। तो कोशिश ये की जाती है कि इसे एंकर ऐसा किया जाए कि कम से कम हिले डोले। बहुत ज़्यादा हिलेगा डोलेगा तो चटकने का रिस्क रहता है, क्योंकि इसमें ग्लास इस्तेमाल होता है, ग्लास क्रैक कर सकता है। तो इसी कारण से मतलब जो भी सिस्टम लगाया जाता है उसे ऐसा नहीं कहते कि हवा में फ्री फ्लोट करा, कहीं जाके भिड़ सकता है अपने में एक, जैसे मान लीजिए दो यूनिट है, दो यूनिट एक दूसरे से भिड़ सकता है। तो इसीलिए एंकरिंग पे खूब खर्च किया जाता है कि एंकर रहे, जहाँ पे लगाया जाए वहीं रहे। और प्लस एंकरिंग करने से ये भी होता है कि आप एंगल कर सकते हो कि इस तरफ सन आ रहा है तो एग्जैक्ट उसी के एंगल पर आप एडजस्ट कर लो। तो ये सब किया जाता है पॉन्टून का इस्तेमाल करके। पॉन्टून बहुत आसानी से मैन्युफैक्चर होता है, मतलब इंडिया में पॉन्टून का मतलब solar panel का कमी भले हो जाए, इंडिया में पॉन्टून्स की कमी नहीं होने वाली, खूब मिलता है। तो बात है कहाँ कहाँ पे लगाया जा सकता है। तो यहाँ पे समझिए कि अगर मैं बोल रहा हूँ पानी के ऊपर लगाना, तो सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा समुद्र में क्यों नहीं लगा देते। बात है समुद्र बहुत अनस्टेबल होता है, यानी कि जो सबसे काम सी भी अगर आप खोजते हैं पूरा प्लानट अर्थ पे, वो भी बहुत अनस्टेबल होता है। तो हिसाब ये रहता है कि वो, वो इतना हिलना डोलना अच्छा नहीं है, और अगर आप कई स्क्वायर किलोमीटर का बनाने लगेंगे वो चटक ही जाएगा, वो जैसे ही एक वेव आएगा कट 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 सर आपका काम खत्म हो जाएगा। दूसरा, वो करोसिव भी बहुत होता है, यानी कि सॉल्टी वाटर का जो आ, मतलब फ्लो है वो अच्छे अच्छे चीज़ को करोड कर सकता है, मतलब टिकाऊ मटेरियल भी नहीं टिक पाता ज़्यादा टाइम तक। तो ये एक दिक्कत होता है, मतलब नॉर्मल पानी के ऊपर गैल्वेनाइज स्टील धीरे धीरे इरोड होने लगता है। अगर आप गैल्वेनाइज स्टील समुद्र में डालें, समुद्र तो उसको मुंह दिखाई का खा जाएगा। तो ये एक सीरियस दिक्कत होता है। क्या आप समुद्र के ऊपर बना सकते हैं? बहुत ज़्यादा अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन जनरली कोशिश की जाती है इनलैंड ये फोटोवोल्टिक का पैनल्स के बारे में कि वो कोशिश किया जाए कि हर हालत में उसका दाम दस करोड़ से कम हो पर मेगावाट, तो वो आपको समुद्र में तो नहीं होने वाला। प्लस हमारे पास बहुत रिजर्वायर है, मैं इंडिया का ही बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा हमारे पास रिजर्वायर है, टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं। कई सारे बड़े बड़े डैम्स हैं और उनके पीछे कई सौ स्क्वायर किलोमीटर का जगह हम लोग को मिल जाता है, जिसको मतलब कई सौ स्क्वायर किलोमीटर का जगह खरीदना मुश्किल होता है, गवर्नमेंट के लिए भी एक्विजिशन करना मुश्किल होता है, क्योंकि जनरली काफ़ी लोग डिस्प्लेस हो जाएंगे उसके चक्कर में। लेकिन यहाँ तो ऑलरेडी लोगों का डिस्प्लेसमेंट हो चुका है। प्लस अगर यहाँ पर इतना बड़ा इवेपोरेशन लॉस बचा लेते हैं तो फ़ायदा ये होता है कि रिजर्वायर जनरली जो है ख़त्म अगर जल्दी जल्दी होने लगता है तो Problem बन जाता है डैम्स के लिए, तो वो ख़त्म भी धीरे धीरे होगा। तो हाँ, सबका फ़ायदा है, हर मामले से फ़ायदा होगा, पानी भी बचेगा और बिजली भी मिल जाएगा। और हिसाब ये समझिए कि ज़रूरी नहीं कि बहुत भरपूर भरपूर बनाया जाए, काफ़ी ज़्यादा जैसे मैंने नीचे एक वीडियो दे दिया है जो अ, इंडिया में ही छोटे से रूरल एरिया के लिए, वहाँ छोटा सा एक तालाब दिखा था, उसी में उन्होंने बना डाला। तो बोलेंगे उससे फ़ायदा क्या होता है? बात है कि वो जगह पे बिजली नहीं थी, वहाँ solar panel उस तरह से लगा दिए और उससे लोगों के घर में जहाँ कुछ नहीं है, कोई बिजली नहीं है, सबके घर में एक एलईडी लाइट बल्ब पहुँच गया, लोग गदगद खुश हैं, लोग खुद सपोर्ट किए, लोग की मदद से ही वो बनाया गया। आप देखेंगे उसका पॉन्टून्स, पॉन्टून्स नहीं है, पीवीसी पाइप है जिसको सील करके बना दिया गया है। तो छोटा छोटा भी अगर आप बनाते हैं, जैसे वाटर बॉडी के अगल बगल में काफ़ी मछुआरे लोग का घर है, बिजली उजली नहीं है, आप ये कर सकते हैं और इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। तो इसे आप वही समझिए कि समुद्र सरफेस अभी की technology उसको कॉस्ट इफेक्टिवली नहीं हैंडल कर सकती, और ज़रूरत भी नहीं है कि हमारे पास बहुत पानी है, बहुत नदी है, बहुत टेंशन लेना ही नहीं है, बहुत है, और पानी भी बचेगा इससे, और फ्रेश वाटर पानी बचेगा, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ है।
तो बात करते हैं भविष्य में क्या होने वाला है। तो हिसाब ये समझिए कि इस पर अभी बहुत सारे Problem है जिसे हम लोग को सॉल्व करना है। सबसे बड़ा Problem होता है कि पानी के ऊपर सीधे कोई घोंसला तो बनाता नहीं, लेकिन जैसे ही फार्म बनता है चिड़िया हग के रख देती है इसके ऊपर। तो हिसाब ये समझिए बहुत ज़्यादा चिड़िया के बारे में सोचना पड़ रहा है। तो काफ़ी लोगों का अलग अलग डिज़ाइन आ रहा है कि कैसे करें। कुछ लोग का है कोई थोड़ा सा लाउड स्पीकर लगा दो जो मतलब ऐसा साउंड क्रिएट करे जो चिड़िया ना आए। कुछ का है कि खूब ऊँचा ऊँचा टावर लगा दो, मतलब बहुत ज़्यादा ऊँचा नहीं, क्योंकि लाइटनिंग रॉड तो आपको देना ही पड़ेगा, तो उसका लाइटनिंग रॉड से तार बंद हो, चिड़िया उसके नीचे से नहीं गुजरेगी। आ, मतलब उसमें कोई करंट वरंट नहीं हुआ, लेकिन चिड़िया मतलब अगर तार लगा हुआ तो उस तार के नीचे से गुजरना उनको नहीं पसंद है। मतलब सब चिड़िया पे नहीं लागू होता, लेकिन काफ़ी पे होता है। तो हिसाब वो है कि वो बर्ड को कैसे मैनेज करते हैं वो भी है। प्लस कोरोजन जो है, कोरोजन एक सीरियस चीज़ है, भले आप फ्रेश वाटर के ऊपर भी हो वो भी थोड़ा सा कोरोसिव होता ही है। तो वही, और जो मैंने आपको बताया ना इंडिया में छोटे टाउन का जिसका मैंने नीचे वीडियो दिया हुआ है वो आप देख सकते हैं। पीवीसी पाइप से बड़ा बड़ा जो पीवीसी पाइप आता है ना, ड्रेन का पाइप, उसका इस्तेमाल करके इन्होंने बनाया था। ये छोटा सा था, छोटे से गांव को छोटा सा बिजली दे दिया, लोग खुश हो गए। इसीलिए मतलब, ए, मतलब गवर्नमेंट देख के और ये हो गई कि ठीक है, ये मतलब इन्होंने प्रूफ कर दिया, technology मलेशिया वाले लोगों ने किया था, मतलब इंडियंस जो मलेशिया गए थे वो वापस आके यहाँ पे ये किए हैं। तो काफ़ी लोग अब इसमें खुल के इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इंडिया में जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम एक प्रोजेक्ट है जो 600 मेगावाट का floating plant बनाने की बात हो रही है, और floating power plant बनाना बहुत स्पीड से बनाया जा सकता है। तो टारगेट है 2023, चांसेस है कि हो जाए 2023 तक में। तो हिसाब ये समझिए कोरोजन थोड़ा सा देखना पड़ेगा, क्योंकि आपका इलेक्ट्रिकल जितना चीज़ है वो करोड़ हो सकता है, पैनल का जो फ्रेमिंग है वो करोड़ हो सकता है, तो थोड़ा सा उस पर भी ध्यान देना होगा। और सेफ्टी और मेंटेनेंस जो है ये अभी हम लोग जेन वन में है, अभी हम लोग ये बनाना शुरू किए। जैसे कि बनाने से पहले किसी ने नहीं सोचा था कि चिड़िया हक के रख देगी इसके ऊपर, कोई नहीं सोचा था, लेकिन बनाने के बाद बच्चा अच्छा ये भी एक समस्या होता है। तो बहुत सारी चीज़ होती है जो जैसे ब्रिज आप देखते हैं, कैसे पता कि ब्रिज सेफ है, क्योंकि टूट चुके हैं कई सारे, तब हम लोग को पता है कि अरे ब्रिज में ये गड़बड़ी होगा वो टूट जाएगा, ये गड़बड़ी होगा टूट जाएगा, तो ऐसे सीखते हैं। तो अभी हम लोग उस जगह पे, तो अभी जो सेफ्टी मेंटेनेंस जैसे कुछ कुछ केसेस में जो मतलब लोग बाद में मेंटेन करने जा रहे हैं, देख रहे हैं कि उनका जो तार बांधे थे तार सारा ढीला हो गया और पानी के अंदर गया हुआ है, जिससे शॉर्ट सर्किट हो सकता है बेस्ट केस में, वर्स्ट केस में आप किसी को ऊपर भी पहुंचा सकते हैं। तो अभी सेफ्टी और मेंटेनेंस जो है अभी हम लोग सीख रहे हैं, अभी ये एकदम अनचार्टेड टेरिटरी है, ठीक से नहीं पता है। जैसे जैसे जितने बड़े बड़े फार्म बनते जाए, जैसे चाइना डेढ़ सौ पे पहुंच चुका है, कई जगह पे छः छः मेगावाट के बन चुके हैं, एक एक मेगावाट का तो मुंह दिखाई का बन रहा है। तो वो सब समझिए कि जैसे जैसे ये बढ़ते जाएगा उतना अच्छा से हमारी अंडरस्टैंडिंग होते जाएगी। और इसका ये समझिए कि एकदम नई दुनिया है, और कारण वही है कि आप किसी गवर्नमेंट के पास जाके बोलिए कि हमको चाहिए 600 मेगावाट का solar farm चाहिए, गवर्नमेंट बोलेगा ठीक है पैसा हम देने को तैयार है, जमीन हुआ कहाँ से देंगे। तो बात वही है, अब जब डैम के बारे में बात हुआ रहा है कि डैम के पीछे का उतना जगह तो फ्री का आपको मिलता है, गवर्नमेंट खरीद चुकी है, ऑलरेडी रख रही है, उससे पानी भी का इवेपोरेशन लॉस भी अगर बच जाए तो अति बम है। इसीलिए लोग अभी इस पर कूद पड़ रहे हैं, इसका बहुत अच्छा स्कोप है। और अगर मतलब इंडिया में तो नाइनटी में पॉन्टून्स का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, solar farms बनने के लिए भी सोलर सेल का मैन्युफैक्चरिंग भी स्टार्ट हो गया है मतलब। और अगर इन्वर्टर का बनने लगे तो अच्छा आराम से हो सकता है कि आने वाले चार पाँच साल के बाद पूरी तरह से मेड इन इंडिया पॉसिबल हो जाए। तो काफ़ी लोग इस पर काफ़ी पैसा खर्च कर रहे हैं, क्योंकि छोटे से छोटे लेवल पे बड़े से बड़े लेवल तक में ये बहुत अच्छा क्रांति ला सकता है, जहाँ पे आपको टू इन वन बेनिफिट मिलेगा, पानी कम लॉस हो रहा है, आपको बिजली भी फ्री का मिल रहा है। तो ये एक ऐसा चीज़ है जो मैं जनरली देख सकता हूँ कि इंडिया के आने वाले टाइम में वो एक थोड़ा सा मदद कर देगा कि हमारा इलेक्ट्रिकल लोड को थोड़ा सा कम कर देगा। और हाइड्रो डैम के पीछे लगाने का एक फ़ायदा है कि वो ये कर देंगे, दिन में हाइड्रो डैम का पावर आउटपुट कम कर देंगे, सोलर से पावर ले लेंगे, और जब रात होने लगेगा तो हाइड्रो डैम को बढ़ा देंगे। तो ये करके भी बैलेंस किया जा सकता है ताकि वो आपको बेस लोड पावर मिल जाए। तो काफ़ी काफ़ी बम बम स्कोप है इस technology में। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन फ्लोटिंग सोलर के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे अच्छा लगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप नहीं है तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।